छोटे छोटे प्रयास, छोटे छोटे प्रयास बड़ा परिवर्तन लाते हैं, बड़ा परिवर्तन लाते हैं। आज मैं आपको बताता हूं ऐसे तीन लोगों के बारे में, swapna varman, dutee chand, hima das. उन्होंने परिस्थितियों के सामने घुटने नहीं टेके, निरंतर प्रयास किया और अपना नाम सफल लोगों में शुमार किया। नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer and motivational speaker, आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, हम में से बहुत सारे लोग जीवन में अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करना चाहते हैं, जो सपने हम देखते हैं उन्हें पाना चाहते हैं, उनमें सफलता प्राप्त करना चाहते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम ऐसा नहीं कर पाते क्योंकि हम में से बहुत सारे लोग निरंतर परिस्थितियों का रोना रोना शुरू कर देते हैं। जैसे ही वो असफल होते हैं तो उसका दोष वो अपनी मेहनत पर नहीं, अपने काम करने की तकनीकी पर नहीं, बल्कि परिस्थितियों पर थोपना शुरू कर देते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि मैंने गरीब परिवार में जन्म लिया, इस वजह से मुझे अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिली। मैं ऐसे गांव से आया जहां पर इस तरह की अपॉर्चुनिटीज़ नहीं थी। मैंने अपनी शिक्षा सरकारी स्कूल से प्राप्त की, जिसकी वजह से मेरी अंग्रेजी कमज़ोर थी और मैं आगे नहीं बढ़ पाया। मेरे परिवार में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं था जो मेरा मार्गदर्शन करता। मतलब निरंतर परिस्थितियों का रोना रोते रहते हैं। फ्रेंड्स, एक बात को समझ लीजिएगा, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कहाँ से आए हैं, फर्क तो इस बात से पड़ता है आप अपने जीवन में कहाँ पहुँचना चाहते हैं। एक महान प्रेरक ने कहा कि यदि आप गरीब पैदा हुए हैं तो उसमें आपका कोई दोष नहीं है, लेकिन यदि आप गरीब मरते हैं तो उसमें केवल और केवल आप ही का दोष है। आपको ये देखना होगा कि किस तरह से विपरीत और विषम परिस्थिति होने के बावजूद भी कितने सारे लोगों ने बहुत अधिक सफलता हासिल की। आज मैं आपको बताता हूं ऐसे तीन लोगों के बारे में जिनके जीवन की परिस्थिति कठिन थी, विषम थी, लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने परिस्थितियों के सामने घुटने नहीं टेके, निरंतर प्रयास किया और अपना नाम सफल लोगों में शुमार किया। जो लोग ये कहते हैं कि मेरा जन्म अगर बड़े शहर में होता तो शायद मैं बहुत अधिक तरक्की कर सकता था, तो वेस्ट बंगाल के छोटे से गांव जलपाईगुड़ी में रहने वाली एक लड़की जिसके पिता रिक्शा चालक हैं, swapna varman, और swapna varman के पैर में छह उंगलियां थी, जिसके कारण उसको दौड़ने में बहुत परेशानी होती थी और किसी भी कंपनी का जूता उसके पैर में फिट नहीं बैठता था। उसके बावजूद भी उसने नंगे पैर दौड़ने का प्रयास किया। निरंतर प्रैक्टिस करने के बाद जब वो लड़की एशियन गेम्स में गई तो उसने वहां पर क्वालिफाई किया और ना केवल क्वालिफाई किया बल्कि एशियन गेम में गोल्ड मेडल हासिल किया और भारत की पहली एशियन गोल्ड मेडलिस्ट लड़की बन गई। कोई फर्क नहीं पड़ता आप कहां से आए हैं, फर्क इस बात से पड़ता है आप अपने जीवन में कहां पहुंचना चाहते हैं।
क्या बात है मिसेस माहेश्वरी, रोज रोज न्यू ज्वेलरी। लगता है हस्बैंड के पास काफी टाइम है तुम्हारे लिए।
ये है मेरा नया दोस्त जो मुझे लेटेस्ट ज्वेलरी की शॉपिंग करवाता है। और मेरा ही नहीं, हम सबका नया दोस्त, माय आभूषण ऐप।
अब आपके विश्वसनीय जूलर आपके मोबाइल में प्योरिटी की surety with best prices and best offers. अभी डाउनलोड करें ऐप माय आभूषण।
कुछ लोग ऐसा कहते हैं कि मेरे माता-पिता ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, मेरे माता-पिता के पास अच्छा business या अच्छी जॉब नहीं थी जिससे वो हमारा पालन पोषण अच्छे तरीके से कर पाते और हम बहुत अधिक तरक्की कर पाते। तो ध्यान से समझिएगा, dutee chand जिसका जन्म उड़ीसा के एक छोटे से गांव में हुआ, उस लड़की के पिता बुनकर थे जो रोजाना मात्र दस रुपए कमाया करते थे। चार साल की उम्र से उस लड़की ने दौड़ना शुरू किया और सन दो हज़ार तेरह में नेशनल चैंपियनशिप जीत ली। इतना ही नहीं, एशियन गेम्स में दो सिल्वर मेडल और सौ मीटर की दौड़ में पीटी उषा का रिकॉर्ड तोड़कर भारत की पहली महिला बनी और दो सौ मीटर की दौड़ में सिल्वर मेडल हासिल किया। इसलिए कोई फर्क नहीं पड़ता आपके माता-पिता की शैक्षिक योग्यता क्या है, आपके परिवार की आय क्या है, आप किस तरह की जगह पर रहते हैं। यदि आप खुद पर विश्वास करते हैं तो आपको निरंतर प्रयास करना होगा और सफलता एक दिन आपके कदम जरूर चूमेगी। और हाँ, कुछ लोगों से मैंने ये भी कहते हुए सुना है कि मैं परिवार में बड़ा था जिसके कारण सारी जिम्मेदारियां मेरे ऊपर थी, इसीलिए मैं अपनी life में कुछ बड़ा हासिल नहीं कर पाया। ध्यान से समझिएगा, hima das जो आसाम के एक छोटे से कस्बे नौगांव में पैदा हुई, जिसके पिता खेतीहारी मजदूर थे, चावल की खेती किया करते थे, जिनके पास अपना खुद का खेत भी नहीं था, रोजाना इतना पैसा कमाया करते थे कि बड़ी मुश्किल से गुजारा हो पाता था। और hima das अपने परिवार में चार बहन भाइयों में सबसे बड़ी थी, लेकिन उसके बावजूद भी उसने उस परिस्थितियों से हार नहीं मानी। hima das ने एशियन गेम्स में क्वालिफाई किया और जकार्ता में होने वाले एशियन गेम्स में गोल्ड मेडल हासिल किया और भारत का नाम पूरे विश्व में प्रचलित कर दिया। इसीलिए मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि अपने जीवन में यदि सफलता हासिल करना चाहते हैं तो परिस्थिति कितनी भी विपरीत हो, निरंतर प्रयास करें। जब आप निरंतर प्रयास करेंगे तो आपकी जीत निश्चित होगी। इसीलिए मैं कहता हूं कि ठान कर देखो हृदय में, काम कोई मुश्किल नहीं, और तुम कभी भी ये ना सोचो नहीं ये मुमकिन नहीं। याद रखो जो कर्म करेगा, याद रखो जो कर्म करेगा, भाग्य उसका दास है, मांग मत ईश्वर से, तेरा भाग्य तेरे पास है। और ये वीडियो अपने उन सभी फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें जो आपके सामने निरंतर परिस्थितियों का रोना रोते हैं, ताकि उनको ये समझ में आए कि जब ये लोग इतनी सफलता हासिल कर सकते हैं तो मैं क्यों नहीं। फ्रेंड्स, मेरा कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए mettas club के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली इंफॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको पहले मिल सके। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, जीवन में हमेशा व्यस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आप सभी के सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।